नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। gk यदि स्ट्रॉन्ग करनी है तो मैं आपको बोलता हूं कि प्रैक्टिस सेट पेपर लगाया करो। उसका रीज़न मैं आपको बता चुका हूं कई बार। हम एग्जाम में क्या करते हैं, एग्जाम में हमारे दिमाग में जो भी हमने याद किया हुआ होता है साल भर में उसको बाहर निकालते हैं। और प्रैक्टिस सेट पेपर में जब मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं तो आप वही कोशिश करते हैं कि मैंने आपसे जैसे आपको क्वेश्चन दिख रहा है ये पूछा तो इसका आंसर क्या हो सकता है, कहीं ना कहीं कभी आपने पढ़ा होगा तो आपके दिमाग में से आप निकालोगे बाहर और इसकी प्रैक्टिस कर लोगे ना तो कम समय लगेगा आपका वहाँ पर एग्जाम में, घबराओगे नहीं, टेंशन नहीं होगी और दिमाग भी आपका अच्छे से चलने लगेगा। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर का कौन सा अंग पुनरुद्भवन को प्रदर्शित करता है? मैंने पिछले वीडियो में आखिरी क्वेश्चन आपसे ये पूछा था। तो हमारे शरीर का एक अंग है, उसका नाम है लीवर या फिर यकृत। इसकी क्षमता होती है, क्या क्षमता होती है? तो ये पुनरुद्भवन की क्षमता रखता है लीवर या यकृत। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? तो अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि मेट्टूर जो बांध बना है ये इनमें से किस नदी पर बना हुआ है? मेट्टूर बांध निम्न में से किस नदी पर बना हुआ है? तो जो मेट्टूर बांध है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, कावेरी नदी पर बना हुआ बांध है। ऑप्शन नंबर बी, कावेरी नदी पर मेट्टूर बांध बना हुआ है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। इसमें आपसे पूछा गया है कि पिग्मी जनजाति इनमें से किस महाद्वीप में पाई जाती है? पिग्मी जनजाति कहां पर पाई जाती है? एशिया, यूरोप, अफ्रीका या फिर अमेरिका? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा पिग्मी जो जनजाति है ये आपकी अफ्रीका में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी, पिग्मी जनजाति अफ्रीका में पाई जाती है, याद रखना। ऑप्शन नंबर सी यहां पर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश से होकर प्रवाहित नहीं होती? क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना, नहीं तो यहां पर आपने यदि नहीं छोड़ दिया तो काम हो जाएगा। जो हिमाचल प्रदेश से नहीं बहती है, तो देखो पहले हम देख लेते हैं कौन कौन सी बहती है, तो दिमाग में याद कर लेना। सतलज नदी हिमाचल प्रदेश से बहती है, रावी और चिनाब भी बहती है। झेलम नदी ये हिमाचल प्रदेश से होकर नहीं बहती, ये जम्मू कश्मीर से होकर बहती है। याद रखना, झेलम नदी जम्मू कश्मीर से होकर बहती है, हिमाचल प्रदेश से होकर नहीं बहती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कहाँ की खानों में, कहाँ की खानों से हीरा निकाला जाता है? हमारे देश में केवल एक जगह से हीरा प्राप्त होता है, निकाला जाता है, और वो कौन सी खान है? तो यहाँ पर आपने ऑप्शन पढ़ लिए होंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पन्ना की खान है। और पन्ना कहाँ पर पड़ता है? आप कमेंट करके बताना, मध्य प्रदेश में या उत्तर प्रदेश में? पन्ना जहां से हीरा निकाला जाता है कहां पर पड़ता है, मध्य प्रदेश में या उत्तर प्रदेश में? कमेंट बॉक्स में इस प्रश्न का आंसर बताओ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, बोयोमा जलप्रपात इनमें से किस नदी पर बना हुआ है? ये सभी नदियां हमारे देश की नहीं है, सभी बाहर बहती हैं। आपको बताना है कि बोयोमा जलप्रपात इनमें से किस नदी पर बना हुआ है। तो देखो आप में से कई लोगों को याद नहीं होगा, मैं सीधे बता देता हूं, याद कर लो। जायरे नदी पर, ऑप्शन नंबर ए में जायरे नदी लिखा हुआ है, इस पर बोयोमा जलप्रपात बना हुआ है। ये क्वेश्चन अभी पिछले साल ही एग्जाम में आया था, तो अच्छे से इसको याद कर लो, 2022 के कई एग्जामों में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है कि अधिकतर चट्टानों एवं खनिजों में किस तत्व की बहुलता होती है? कौन सा तत्व जो चट्टानें होती हैं पहाड़ उनमें और खनिजों में होता है? ऑप्शन आपको दिए सिलिकॉन, कार्बन, लोहा या इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर आप याद कर लो कि सबसे ज्यादा पाया जाता है सिलिकॉन। अधिकतर चट्टानों एवं खनिजों में सिलिकॉन तत्व की बहुलता होती है। ऑप्शन नंबर ए सिलिकॉन प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर अगला देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर जो नेक्स्ट है इसमें पूछा गया है कि आकाश में सबसे चमकदार तारा कौन सा है? हमारा जो आकाश हम ऊपर देखते हैं उसमें सबसे चमकदार तारा इनमें से कौन सा होगा? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा हमारे आकाश में सबसे चमकदार तारा है सीरियस तारा। ऑप्शन नंबर डी याद रखना, जो सबसे ज्यादा चमकदार है वो थोड़ा सीरियस रह के बैठा रहता है कि भाई हम तो सबसे ज्यादा चमकदार हैं, है ना, तो वो थोड़ा सीरियस है। ऑप्शन नंबर डी सीरियस सबसे ज्यादा चमकदार तारा है। अगला क्वेश्चन है कि दमन गंगा किस नदी का प्राचीन नाम है? स्टार लगा लो, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम में कई बार पूछा गया क्वेश्चन। दमन गंगा इनमें से किस नदी का जो है प्राचीन नाम है? तो दमन गंगा कहा जाता था ताप्ती नदी को। ऑप्शन नंबर यहां पर ए पे आपको ताप्ती नदी लिखा है ना, तो ताप्ती नदी को क्या कहा जाता था? दमन गंगा। ऑप्शन नंबर यहां पर ए ताप्ती नदी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस ग्रह का सूर्य के परितः परिभ्रमण काल अधिकतम है? सबसे ज्यादा समय लेगा सूर्य के चक्कर लगाने में। यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उसमें से बताना है। तो सूर्य के चक्कर लगाने में सबसे ज्यादा समय बुध, पृथ्वी और मंगल में से मंगल को लगेगा। ऑप्शन नंबर सी मंगल ज्यादा समय लेगा सूर्य के चक्कर लगाने में। अगला क्वेश्चन देखिए, <clears throat> भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर इनमें से कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर, ग्लेशियर क्या होता है? बर्फ का टुकड़ा। सबसे बड़ा बर्फ का टुकड़ा या पहाड़, बर्फ का पहाड़ कौन सा है? तो सबसे बड़ा बर्फ का टुकड़ा या बर्फ का पहाड़ ग्लेशियर है आपका सियाचिन ग्लेशियर भारत का। भारत का सबसे बड़ा जो ग्लेशियर है वो है आपका सियाचिन ग्लेशियर। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पूछा गया है कि सूर्य ग्रहण होता है जब, बताइए सूर्य ग्रहण कब होता है? आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से राइट आंसर हो जाएगा सूर्य ग्रहण होता है कब? जब चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाए। चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाए। ऑप्शन नंबर बी में आपको लिखा है तो ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाएगा, तब क्या होगा? सूर्य ग्रहण होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान नहर को निम्नलिखित नदी से जल प्राप्त होता है। राजस्थान जो नहर है इनमें से कौन सी नदी से उसको जल प्राप्त होता है? गंगा, यमुना, सतलज या फिर सिंधु। तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान जो नहर है उसको जल प्राप्त होता है सतलज नदी से। ऑप्शन नंबर सी, सतलज नदी से जल प्राप्त होता है राजस्थान नहर को। Option number C right answer है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का इकलौता राज्य है जो सिक्किम की सीमा को स्पर्श करता है? सिक्किम से टच है, कौन सा ऐसा एक राज्य है? जब ऑप्शन में दिए गए हैं उसके अनुसार बताना है। तो ऑप्शन में आपको जो राज्य दिए गए हैं उसके अनुसार जो पश्चिम बंगाल है आपका, पश्चिम बंगाल राज्य जो है ये सिक्किम से टच है। ऑप्शन नंबर बी पश्चिम बंगाल राज्य राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया कि भाखड़ा नांगल बांध निर्मित है निम्न में से किस नदी पर? तो भाखड़ा नांगल बांध जो आपका है ये आपका सतलज नदी पर निर्मित है। ऑप्शन नंबर ए सतलज नदी पर भाखड़ा नांगल बांध निर्मित है। कपास प्राप्त होता है किससे? तने से, पत्तियों से, बीज से या जड़ से? तो जो कपास हमको मिलता है वो मिलता है किससे? तो वो मिलता है बीज से। ऑप्शन नंबर सी <clears throat> बीज से मिलता है हमको कपास। ऑप्शन नंबर सी यहां पर बीज से राइट आंसर है। उत्तराखंड राज्य की राजधानी क्या है? उत्तराखंड जो राज्य है उसकी राजधानी क्या है? तो उत्तराखंड राज्य की राजधानी आपकी देहरादून है। ऑप्शन नंबर ए देहरादून, ये उत्तराखंड की राजधानी। Option number A Dehradun right answer है। अगले प्रश्न में पूछा गया है कि भारत के दक्षिणी भाग का आखिरी या अंतिम छोर कौन सा है? <clears throat> तो भारत का जो दक्षिणी भाग है उसका यदि आप आखिरी या अंतिम छोर देखोगे तो वो है आपका Indira point. Option number A में आपको इंदिरा पॉइंट लिखा हुआ है, ये बिल्कुल आखिरी छोर है भारत का दक्षिणतम बिंदु, साउथर्न लास्ट पॉइंट है ऑप्शन नंबर ए। कावेरी जल विवाद निम्न जो है तमिलनाडु और किस राज्य के बीच में है? कावेरी जल विवाद जो है तमिलनाडु और किस राज्य के बीच में है? तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में है कावेरी जल विवाद, ऑप्शन नंबर बी। वाष्पोत्सर्जन द्वारा इनमें से क्या होगा? जो वाष्पोत्सर्जन होता है हमारे वायुमंडल में उसमें से इनमें से क्या हो जाएगा? तो वाष्पोत्सर्जन यदि अधिक होगा तो मिट्टी जो है उसकी नमी खत्म हो जाएगी, कम हो जाएगी, ह्रास होगा, मिट्टी की नमी धीरे धीरे कम होती जाएगी वाष्पोत्सर्जन यदि ज़्यादा होता है तो। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पृथ्वी की आयु ज्ञात की जा सकती है इनमें से किसके द्वारा? तो हमारी पृथ्वी जो है उसकी आयु ज्ञात की जाती है यूरेनियम काल निर्धारण के द्वारा। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए यूरेनियम काल निर्धारण के द्वारा पृथ्वी की आयु ज्ञात की जा सकती है।
खगोलीय एकक इनमें से कौन सा है? <clears throat> बताइए, एक खगोलीय एकक किसके और किसके बीच की दूरी होती है? तो याद रखिएगा, एक खगोलीय एकक सूर्य से, सूर्य के केंद्र से पृथ्वी के केंद्र तक की माध्य दूरी, इसको एक खगोलीय एकक बोला जाता है। ऑप्शन नंबर ए, सूर्य के केंद्र से पृथ्वी के केंद्र तक की माध्य दूरी को एक खगोलीय एकक बोला जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। धूमकेतु की पूंछ हमेशा सूर्य से दूर रहती है, इसका क्या कारण है? तो जो धूमकेतु होता है उसकी पूंछ हमेशा सूर्य से दूर होती है, उसका कारण है सौर विकिरण और सौर पवन। ऑप्शन नंबर सी, सौर विकिरण के कारण धूमकेतु की पूंछ हमेशा सूर्य से दूर की ओर रहती है। निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत नहीं है? मतलब हमें प्रकृति के द्वारा नहीं मिलता जिसको हमने खुद बनाया है। तो लकड़ी भी प्रकृति के द्वारा मिलती है, सूर्य भी और कोयला भी। विद्युत को हमने खुद बनाया है, विद्युत प्राकृतिक स्रोत नहीं है, विद्युत को हमारे द्वारा बनाया गया है। सबसे बड़ा नदी मुहाना किस नदी का है? नदी मुहाना पूछा गया है। तो सबसे बड़ा जो नदी मुहाना है होता है वो है आपका नी अमेजन नदी का, माफ कीजिएगा ऑप्शन नंबर सी में अमेजन नदी है ना, इसका नदी मुहाना सबसे बड़ा है। ऑप्शन नंबर सी सबसे बड़ा नदी मुहाना है अमेजन नदी का। अच्छा, आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, बताना सबसे बड़ा डेल्टा कौन कौन सी नदियां मिलकर बनाती है? विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन कौन सी नदी मिलकर बनाती हैं? मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, एक सही है। एक है आपका अमेजन नदी और नील नदी, और दूसरा है गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी। सबसे बड़ा डेल्टा कौन कौन सी नदियां मिलकर बनाती हैं? कमेंट बॉक्स में आप सभी पढ़ने वाले बच्चे इसका आंसर कमेंट करके बताइएगा। शैलों एवं खनिजों में निम्न तत्व की भारी मात्रा में विद्यमान रहती है। तो शैलों और खनिजों में अभी थोड़ी देर पहले क्वेश्चन घुमा के पूछा है, थोड़ी देर पहले आपको बताया गया था सिलिकॉन, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। भारत में रबर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य इनमें से कौन सा है? रबर सबसे ज्यादा कहां पर होती है? भारत की बात हो रही है तो भारत में रबर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है आपका केरल राज्य। ऑप्शन नंबर बी, केरल राज्य भारत में रबर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्यों में से एक है। जब कोई व्यक्ति निम्नलिखित को पार करता है तो एक दिन जोड़ दिया जाता है। मतलब आप एक लाइन है उसको पार करोगे तो एक दिन एक्स्ट्रा अगले दिन में पहुंच जाओगे। मतलब इस लाइन के इस तरफ 24 तारीख है तो वहां 25, पीछे आओगे तो वहां 25 है तो यहाँ 24। तो राइट आंसर हो जाएगा वो लाइन है आपकी पूर्व से यदि आप पश्चिम की ओर 180 डिग्री देशांतर लाइन को पार करो, 180 डिग्री देशांतर लाइन को पूर्व से पश्चिम की ओर पार करोगे तो एक दिन जुड़ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी।
निम्नलिखित किस ऋतु में क्षोभ मंडल की मोटाई बढ़ जाती है? तो क्षोभ मंडल जो हमारा है उसकी मोटाई बढ़ जाती है किस ऋतु में? तो गर्मी के मौसम में जो क्षोभ मंडल है उसकी मोटाई बढ़ जाती है। ऑप्शन नंबर ए गर्मी के मौसम में राइट आंसर है। और ये रहा आज का आपका आखिरी क्वेश्चन, इसका आंसर, चलो इसका आंसर मैं बता दूंगा, इसके बाद एक क्वेश्चन पूछ लूंगा आपसे। अश्व अक्षांश या हॉर्स लैटिट्यूड एक पद है जो किस पर लागू होगा? इनमें से किस चीज को आप बोल सकते हो कि ये एक अश्व अक्षांश है? तो 30 डिग्री नॉर्थ से 30 डिग्री साउथ अक्षांश को आप अश्व अक्षांश हॉर्स लैटिट्यूड बोल सकते हो। और आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं, आपको कमेंट करके बताना है कि लद्दाख, लद्दाख किस राज्य से अलग होकर नया राज्य बना? लद्दाख किस राज्य से अलग हुआ और नया राज्य बना? इस प्रश्न का आंसर आप कमेंट करके बताओ, आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है, ठीक है। और रोज हमारे चैनल पर शाम को छह बजे वीडियो अपलोड होता है, तो रोज एक प्रैक्टिस सेट पेपर लगा लिया करो। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।